चलिए प्रारंभ करते हैं। आज का जो लेक्चर है इसमें हम बात करेंगे काश्यप संहिता की, हारी संहिता और भेल संहिता की। जो अदर संहिताएं हैं इनसे भी क्वेश्चन आते हैं, इनके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं इन पर आज चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे काश्यप संहिता की। चलिएगा तो सामान्य परिचय तो देखिएगा, सबसे पहले पर्याय काश्यप संहिता को और क्या बोल सकते हैं, तो यहाँ पर बोला गया है वृद्ध जीवक तंत्र। इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसके जो मूल उपदेष्टा थे काश्यप संहिता के वो कौन थे, तो नोट कर लीजिएगा, अंडरलाइन कर लीजिएगा, महर्षि काश्यप। सदी इनकी देखिएगा छठवीं ईसा पूर्व। अभी हम छठवीं सदी पढ़ के आए थे। छठवीं सदी किसकी थी, तो जब पिछली क्लास में मैंने आपको अष्टांग संग्रह वृद्ध भागवत पढ़ाया था, उनकी जो सदी थी वो छठवीं सदी थी। लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही है काश्यप संहिता में महर्षि कश्यप की, इनकी जो सदी है वो छठवीं ईसा पूर्व है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है, छठवीं सदी और छठवीं ईसा पूर्व में। चलिए दोनों दिमाग में रखिएगा आप। आगे बात करेंगे तंत्रकर्ता कौन हुए हैं, तो देखिएगा तंत्रकर्ता है वृद्ध जीवक, इनकी सदी देखिएगा चौथी से पांचवी सदी। प्रतिसंस्कर्ता देखिएगा काश्यप संहिता के प्रतिसंस्कर्ता बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे जाते हैं, आईएमपी लगा लीजिएगा इसको, वास्य। मूल उपदेष्टा महर्षि कश्यप है, तंत्रकर्ता वृद्ध जीवक हैं, इसलिए इस काश्यप संहिता को वृद्ध जीवक तंत्र भी कहा जाता है, याद रखिएगा, क्योंकि तंत्रकर्ता है। <clears throat> प्रतिसंस्कर्ता कौन हुए, तो वास्य हुए। और आधार, ये थोड़ा आईएमपी लगाइएगा, जो काश्यप संहिता का आधार है वो किसने आ, किया है, तो वो है आपके राजगुरु पंडित हेमराज शर्मा। कहाँ के रहने वाले थे, नेपाल के रहने वाले थे। चलिए अब इसमें कितने अध्याय हैं, कितने स्थान हैं, इन सब की बात करते हैं। तो विषय विवेचन की बात करें तो कुल स्थान देखिएगा, इसमें कुल स्थान है आपके नौ, मतलब आठ जो आपके चरक संहिता वाले हैं, प्लस एक स्थान और जुड़ा है इसमें, वो है आपका खिले स्थान। तो यही क्वेश्चन बनता है यहाँ से, खिले स्थान किस संहिता में मिलता है, तो वो है आपकी काश्यप संहिता। कुल अध्याय कितने हैं, तो देखिए कुल अध्याय 120 प्लस खिले स्थान में कितने 80, तो टोटल जो हो जाते हैं वो 200 हो जाते हैं इस अध्याय। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए, और कुल कितने अध्याय हैं तो आपके 200 आएंगे, लेकिन खिले स्थान में अभी वर्तमान में कितने उपलब्ध है तो, तो 25 उपलब्ध है, ये नोट कर लीजिएगा, अंडरलाइन कर लीजिए। कुल सूत्र कितने हैं तो देखिएगा सात हजार चार सौ छियालीस। अब सूत्रों की बात आती है तो हम चरक में भी सूत्र पढ़ के आए थे, सुश्रुत में भी सूत्र पढ़ के आए थे, तो आपको पता होना चाहिए कि चरक में कितने सूत्र हैं, सुश्रुत में कितने सूत्र हैं और काश्यप में कितने सूत्र हैं। जहां भी सूत्र की बात आएगी तो आपको सभी की याद होनी चाहिए।
तो मैं जब अभी जैसे आपसे बोला मैंने कि कुल सूत्र इतने हैं किसमें, काश्यप संहिता में 7446, तो आपको तुरंत याद आना चाहिए कि चरक संहिता में 9295 सूत्र थे, सुश्रुत संहिता में 83 मतलब तिरासी सौ, आठ हजार तीन सौ सूत्र थे और काश्यप संहिता में 7446 सूत्र हैं। तो ये जो पिछला वाला अगर आपको याद रह रहा है मतलब आपकी जो तैयारी है बहुत अच्छी चल रही है। अब आगे बात करते हैं विषय विभाग की। तो इन्होंने देखिएगा चरक के समान ही बताया है, जो स्थान है वो चरक के समान ही है, बस थोड़ा सा यहाँ पर आ, क्या अंतर किया उन्होंने, तो देखिएगा दिमाग से यहाँ पर बताया कि चरक में आठवां जो स्थान सिद्धि स्थान है, जबकि काश्यप में आठवां स्थान कल्प स्थान है। बस मतलब आ, कल्प की जगह इन्होंने सिद्धि रख दिया और सिद्धि की जगह कल्प रख दिया, इतना याद रखना है आपको। और नौवां स्थान तो हमें पता ही है, खिले स्थान है, कितने अध्याय हैं, तो अस्सी अध्याय ये भी हम पढ़ चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। आयुर्वेद अवतरण तो काश्यप के अनुसार हमने पढ़ा ही था कि ब्रह्मा से जो है दक्ष प्रजापति को ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ है, अश्विनी कुमार को हुआ है, अश्विनी कुमार से इंद्र, फिर इंद्र के भी चार जो थे मतलब आचार्य थे, तो उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया इंद्र से, काश्यप, वशिष्ठ, भृगु और अत्रि। तो याद रखिएगा ये काश्यप, वशिष्ठ, भृगु और अत्रि। पूछ लिया जाता है काश्यप, वशिष्ठ, भृगु और अत्रि ने किस काश्यप के अनुसार किससे आयुर्वेद अवतरण मतलब आयुर्वेद का ज्ञान प्राप्त किया था, तो वो है इंद्र। चलिए आगे चलते हैं। अब थोड़ा एक कहानी है जो कश्यप तंत्र का निर्माण कैसे हुआ, तो देखिएगा महर्षि कश्यप ने तंत्र निर्माण, तो एक छोटी सी स्टोरी है वो दिमाग में रखिएगा। पांच वर्षीय ऋचिक पुत्र जीवक द्वारा इस विस्तृत तंत्र को संक्षिप्त रचना में परिणत किया गया। सबसे पहले एक पांच वर्षीय ऋचिक पुत्र जीवक द्वारा, तो अंडरलाइन कर लीजिए, जो पांच वर्षीय पुत्र था ऋचिक पुत्र, क्या नाम था उसका, जीवक। इस विस्तृत तंत्र का संक्षिप्त में रचना परिणत किया गया। इन्हें ऐसा कहा जाता है कि जब ये छोटे थे पांच वर्षीय बालक, तो ऐसा माना जाता है कि पांच वर्षीय बालक कैसे किसी तंत्र का निर्माण कर सकता है, कैसे किसी संहिता का निर्माण कर सकता है। तो कई ऋषि मुनियों ने उसे बालक समझकर, बाल जल्पित कहकर अन्य ऋषियों द्वारा उसे क्या किया, अस्वीकार किया गया था। ठीक है, जब वही जो बालक थे वो जो कनखल स्थित जो गंगा में नदी थी उनमें कनखल स्थित, तो ये नोट कर लीजिएगा कौन से स्थित, कनखल स्थित गंगा में डुबकी लगाकर वृद्ध जीवक में परिणत हो गए और वो जो तंत्र था वृद्ध जीवक तंत्र के रूप में स्वीकार किया गया। तो ये थोड़ी कहानी याद रखिएगा। जब महर्षि कश्यप तंत्र का जो निर्माण हुआ था तो कैसे हुआ था, तो वो कैसा कहा जाता है कि पांच वर्षीय पुत्र जो जीवक थे, जीवक जब जीवक ने जब इस विस्तृत तंत्र का निर्माण किया था तो जो अन्य आचार्य थे उन्होंने उसको अस्वीकार कर दिया कि कोई छोटा बालक इतना बड़ा तंत्र नहीं लिख सकता है। लेकिन जब वही जीवक जो बालक था उन्होंने कनखल स्थित, ये शब्द याद रखिए, कंक कनखल स्थित गंगा में कौन सी नदी में डुबकी लगाई, जब वो वृद्ध जीवक के रूप में परिणत हुए तो कनखल स्थित गंगा में वृद्ध जीवक तंत्र के नाम से ये जो ग्रंथ था स्वीकार किया गया, याद रखिएगा। आगे जो बताया गया है लुप्त तंत्र को अनायास द्वारा धारण किया गया और जीवक वंशज, अभी हमने प्रतिसंस्कार जो किया तो किसने, वात्स द्वारा संस्कार किया गया। तो ये आईएमपी है, एक तो यही आईएमपी आपका, प्रतिसंस्कार किसने किया तो वात्स से, आप याद रखिएगा। काश्यप संहिता का कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, इन्होंने क्या क्या किया है उस संहिता में, तो जो चुनिंदा पॉइंट है वो अपन बात करेंगे उसकी। सबसे पहले बात करते हैं काश्यप संहिता की। चलिए तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं। तो यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले कौमार्य जो भृत्य है उसका ही प्रतिपाद ग्रंथ है काश्यप संहिता, याद रखिएगा, क्योंकि इसमें बालक से ही रिलेटेड, बच्चों से ही रिलेटेड सारी जानकारियां दी हुई हैं। तो सबसे तो महत्वपूर्ण यही पॉइंट है कि जो आपका काश्यप संहिता है वो कौन से, उसमें क्या सबसे ज्यादा है, तो उसमें जो वर्णन किया गया कौमार भृत्य का ग्रंथ है और चरक अनुगामिनी है। चरक अनुगामिनी मतलब ज्यादातर जो विषय है उनका चरक को इन्होंने फॉलो किया काश्यप ने, बस ये आपको याद होना चाहिए। आयुर्वेद को पंचम वेद माना है, जब मैंने फर्स्ट लेक्चर लिया था उसी समय बताया था कि आयुर्वेद को पंचम वेद माना है, किसने माना है, काश्यप ने माना है। या ऐसे क्वेश्चन आता काश्यप ने आयुर्वेद को क्या माना है, तो काश्यप ने आयुर्वेद को पंचम वेद माना है, ये आपको याद होना चाहिए। चारों वर्णों को आयुर्वेद अध्ययन का अधिकार दिया, इस पॉइंट को थोड़ा अंडरलाइन करिएगा। चारों वर्ण ब्राह्मण है ना, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इनको सभी को इन्होंने अध्ययन का अधिकार दिया। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, पांच हृदय व षट को शरीर का वर्णन किया गया। तो ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पांच हृदय व षट को शरीर का वर्णन किस संहिता में मिलता है या किसने किया है, तो काश्यप आएगा आंसर इसका। हाँ देखिएगा, अष्टविध स्वेद का वर्णन। अब जब अष्टविध स्वेद का वर्णन उन्होंने किया है तो त्रयोदश विधि का स्वेदन तो वर्णन किसने किया, तो चरक ने किया है। और वाग्भट और सुश्रुत ने चतुर्विध स्वेद का वर्णन किया है। तो जब हम स्वेदन पढ़ेंगे, स्वेद की प्रोसेस पढ़ेंगे तो वहां भी आएगा ये क्वेश्चन, लेकिन आपको पता होना चाहिए अभी कि काश्यप ने सिर्फ अष्टविध स्वेद का वर्णन किया है और चरक ने तेरह, आपको पता ही है, तेरह स्वेदन बताए, तेरह प्रकार के। वाग्भट और सुश्रुत ने चार प्रकार के चतुर्विध स्वेदन का वर्णन किया है।
हस्त स्वेद का वर्णन, ये कई बार पूछा जाता है। हस्त स्वेद का वर्णन मतलब हाथों से हल्का सा ऐसे रफ करके हाथों को घिस करके आपस में और स्वेदन देना है, मतलब ऐसा हम किसे दे सकते हैं, तो नवजात बालक को जो चार माह तक के लिए है। तो ये भी पूछा जाता है कितने माह के, चार माह के बालक के लिए कौन सा स्वेदन का प्रयोग किया जाता है, तो वह है आपका हस्त स्वेद। और पटस्वेद कितना, तो याद रखिए पटस्वेद छह वर्ष के लिए बालक के लिए। अब देखिएगा दोनों में अंतर देखिए, वहां पर चार माह शब्द उपयोग हुआ है और यहाँ पर छह वर्ष छह माह नहीं है। तो आपको आंसर आपको चार माह भी मिलेगा, चार वर्ष भी मिलेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हस्तस्वेद जो है चार माह, क्योंकि हाथों वाला है तो चार वर्ष के बालक के लिए तो कोई वही नहीं है। लेकिन जो पटस्वेद है याद रखिएगा, पटस्वेद, पट मतलब आपका जो कपड़ा रहता है उसकी पोटली सी बनाइएगा और तवे पर जैसे गर्म करके हम आंखों पर लगाते हैं या सिकाई करते हैं, तो छह वर्ष के बाद बाद के बालक के लिए बोला गया है। तो दोनों ही आपके महत्वपूर्ण बिंदु हैं और आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट बात करें कर्ण भेदन का वर्णन। तो कर्ण भेदन जो संस्कार बताया गया है वो कब, तो छठवें या सातवें माह में बताया गया है। तो उन्होंने दोनों माह को काउंट किया है, छठवें मंथ में या सातवें माह में। आतुरालय को अरिष्टागार, इसको अंडरलाइन करिए, अरिष्टागार का आ, नाम दिया है। आहार को महाभैषज्य और एवं अन्न को प्रजापति, सबसे महत्वपूर्ण बिंदु इसको लगाइएगा, क्योंकि अभी हम महाऔषध भी पढ़ेंगे, है ना, तो हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ किसने क्या माना है। तो महाभैषज्य शब्द देखिएगा, महाभैषज्य किसको बताया है, आहार को बताया है, और जो अन्न है उसको प्रजापति की संज्ञा दी हुई है। सप्तविध कसाय कल्पना, आईएमपी लगाइए इसको, सप्तविध कसाय कल्पना का वर्णन किया गया है, जबकि चरक ने पंचविध कसाय कल्पना, आपको पता होना चाहिए जैसे ही कसाय कल्पनाओं की बात आती है तो यहां पर जो बात आ रही है काश्यप की, वो सप्तविध कसाय कल्पना है। जब ये सप्तविध कसाय कल्पना है तो हमें फौरन से माइंड में आना चाहिए, तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि चरक ने कितनी कसाय कल्पना बताई है। तो मैंने बताया था जब आपको सुश्रुत में बताया था, तो चरक ने पांच कसाय कल्पना बताई है। जब चरक की याद आ जाए तो फिर सुश्रुत की याद आनी चाहिए, फिर सुश्रुत ने कितनी मानी है, तो सुश्रुत ने छह मानी है, और छठवीं कौन सी मानी है, तो छठवीं जो है क्षीर कल्पना और जोड़ दिया है, क्योंकि पांच वही थी, स्वरस कल्क श्रथ शीत फांट, पांच तो वही हैं, चरक की भी पांच वही है, सुश्रुत की भी पांच वही है, लेकिन सुश्रुत ने एक छठवीं षटविध कल्पना का भी वर्णन किया है, वो क्षीर कल्पना है, इसलिए सुश्रुत षटविध कल्पना बताते हैं। और आचार्य जो काश्यप हैं वो सप्तविध कसाय कल्पना मानते हैं, मतलब बताई है उन्होंने चरकोक्त पांच, मतलब वही स्वरस कल्क श्रथ शीत फांट, तो इन्होंने सात दो एक्स्ट्रा कौन सी बता दी, चूड़ और अभिसव। तो ये क्वेश्चन आपसे बनता है, पूछा जाता है कि चूड़ और अभिसव, चूड़ और अभिसव कल्पना जो है किसने मानी है, तो वो है आपके आंसर काश्यप आएगा।
आगे बात करते हैं तिरसमा गुटिका, आईएमपी लगाइएगा, तिरसमा गुटिका। अब तिरसमा गुटिका का वर्णन किसने किया है? तो आपका आएगा ये काश्यप संहिता। अभी हम एक शिवा गुटिका पढ़ के आए थे पिछले ही लेक्चर में, शिवा गुटिका, जहां गुटिका शब्द आता है तो पिछली कौन सी गुटिका पढ़ के आए, तो एक हम याद रखिएगा शिवा गुटिका पढ़ के आए थे, अष्टांग संग्रह में वृद्ध भागवत की थी, तो याद रखिएगा शिवा गुटिका अष्टांग संग्रह। तिरसमा गुटिका काश्यप, क्या होता है तिरसमा गुटिका में? तो हरितकी, शुंठी और गुड़ सभी सम मात्रा में रहते हैं, इसलिए तिरसमा गुटिका हो गई, हरितकी, शुंठी और गुड़, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं औषध एवं भेषज में अंतर बताया इन्होंने, आईएमपी लगाइए इसको, औषध एवं भेषज में अंतर माना है। औषध को युक्ति व्यपाश्रय और भेषज को देव व्यपाश्रय चिकित्सा कहा गया है, ठीक है। चलिए अब देखिए कल्प, देखिए इन्होंने कल्प का बहुत अच्छे से वर्णन किया है, कौन कौन से कल्प बताए हैं, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। इन, इनमें से एक ना एक कल्प हर साल पूछा जाता है। जैसे धूप कल्प हो गया आपका, लहसुन कल्प है, लहसुन कल्प बहुत इंपॉर्टेंट है। एक आपका दूसरा जो कटु तेल कल्प है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, याद रखिएगा। बाकी सटकल्प है, सतापुष्प शतावरी कल्प है, रेवती कल्प है, भोज कल्प है, विशेष कल्प है, संहिता कल्प है, तो इस संहिता कल्प को भी थोड़ा अंडरलाइन करिएगा। तो ये कल्प है जो पूछे जाते हैं और अधिकतर कहाँ वर्णन है इन कल्प का, तो काश्यप संहिता में वर्णन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, राजा राजा राजक्षमा में वर्धमान पिपली, आईएमपी लगाइएगा, राजक्षमा में वर्धमान पिपली का प्रयोग बताया है, जबकि चरक वर्धमान पिपली का प्रयोग किसमें बताते हैं, तो चरक जो मानते हैं वो बोलते हैं कि रसायन के रूप में वर्धमान पिपली का प्रयोग करिए। और काश्यप क्या बताते हैं, काश्यप बोलते हैं कि ऐसा करिए, रसायन तो है ही है, लेकिन इसका जो मेन प्रयोग है वो आप राजक्षमा प्रयोग करिए। तो याद रखिए काश्यप ने राजक्षमा में, जबकि चरक ने वर्धमान पिपली का रसायन के रूप में प्रयोग बताया है। प्लिया एवं हलीमक का स्वतंत्र अध्याय में वर्णन किया है, तो ये आपको अलग से एक नोट बनाना है और वहां पर काश्यप के स्वतंत्र अध्याय लिखने हैं। आगे मैं और पढ़ाऊंगा, हारित के स्वतंत्र अध्याय लिखने हैं, भेल के स्वतंत्र अध्याय लिखने हैं। जब मैं लघुत्तरी पढ़ाऊंगा तो वहां पर सारंगधर है ना, आ, माधव निदान और भाव प्रकाश, उन्होंने भी स्वतंत्र अध्याय का वर्णन किया है, वो भी आपको अलग अलग लिखने हैं। तो एक टेबल बनाइए आप अभी से और उसमें नोट करिए कि काश्यप ने स्वतंत्र अध्याय में किस किस का वर्णन किया है। तो जब वो टेबल बन जाएगी तो आपके सामने बिल्कुल सिंपल इजी तरीके से आपको याद हो जाएगा। तो देखिए प्लीहा और हलीमक का स्वतंत्र अध्याय में वर्णन किसने किया है, किस संहिता में मिलता है, तो आपका काश्यप संहिता आएगा। अभी तो प्रारंभ भी हो रहा है, लेकिन ऐसे कई ऐसे अध्याय हैं जो स्वतंत्र अध्याय में वर्णित हैं, वर्णन किया गया है, तो वो आपको दिमाग में रखने हैं।
अब फक का सर्वप्रथम वर्णन, फक का, अब देखिएगा फक जो रोग है वो किसको होता है, तो वो बच्चों को होता है, है ना। आ, कहा जाता है, आ, आचार्य काश्यप ने परिभाषा बताई कि यदि कोई बच्चा एक साल तक, जन्म से एक साल के बाद या चल नहीं पाता है तो उसे फक रोग की संज्ञा दी हुई है। तो याद रखिएगा फक रोग का सर्वप्रथम वर्णन तो आपके का, आचार्य काश्यप, और उसमें कौन सा घृत निर्देश है, तो ब्राह्मी घृत। अब आपको तुरंत याद होना चाहिए, जब हम एकल औषधि पढ़े थे ब्राह्मी घृत हमने कहां पर पढ़ा था, तो याद रखिएगा जब हमने अष्टांग संग्रह अष्टांग हृदय पढ़े थे वहां पर अपस्मार में अष्टांग हृदय ने ब्राह्मी घृत का प्रयोग बताया है। तो तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि एक तो ब्राह्मी घृत जो अपस्मार में बताया है और दूसरा वाग्भट ने वो सॉरी काश्यप ने जो ब्राह्मी घृत है वो फक रोग में बताया है। चलिए आगे चलते हैं, अम्लपित्त की बात करें तो अम्लपित्त का एक पर्याय सुक्तक, आईएमपी लगाइए इसको, पूछा गया क्वेश्चन है कि सुक्तक किस रोग का पर्याय है अम्लपित्त का, या अम्लपित्त का जो पर्याय सुक्तक बताया वो किस आचार्य ने बताया है, तो याद रखिएगा वो भी काश्यप है। और दूसरी चीज स्वतंत्र अध्याय में वर्णन, मैंने क्या बोला आपको एक टेबल बनानी है और स्वतंत्र अध्याय लिखनी है और सभी आचार्यों को एक एक कॉलम में लिखना है, सभी आचार्यों के एक एक कॉलम में नोट करिएगा। अब इसमें कौन कौन से स्वतंत्र अध्याय आ गए, तो देखिएगा प्लीहा हो गया स्वतंत्र अध्याय का वर्णन, हलीमक हो गया और अम्लपित्त आ गया आपका स्वतंत्र अध्याय में वर्णन। तो ये नोट कर लीजिएगा। कारण तो अनुपदेश, कारण क्या बताया इसका अम्लपित्त का कि अनुपदेश जहां पर जो जल औषधि वगैरह है, वनस्पति वगैरह है, वहां जो है अम्लपित्त होने की ज्यादा संभावना होती है। चिकित्सा क्या बताई है, तो ये चिकित्सा बहुत महत्वपूर्ण है, देशांतर गमन, उस देश को त्याग दीजिए जिस देश के कारण, या जहां पर आप उस स्थान को त्याग दीजिए जिस स्थान पर आपको अम्लपित्त नामक रोग हो रहा है, है ना, एसिडिटी जिसे बोलते हैं, तो उस स्थान को देखिए दूसरे स्थान पर चले जाइए और आपकी वो प्रॉब्लम है खत्म हो जाएगी। आगे चलते हैं, नवायस लोह का प्रयोग कहां पर बताया है, तो सबसे पहले काश्यप की याद रखिए, नवायस लोह का प्रयोग काश्यप ने जो बताया वो शोथ में माना है। अब देखिए कोष्ठक में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कि जबकि चरक ने नवायस लौह का प्रयोग पांडु, तो ठीक है पांडु अच्छा देखिए पांडु में क्या होता है, कमी होती है, रक्त की कमी होती है, और नवायस लौ जो है आपका क्या करेगा, रक्त को बढ़ाएगा, इसलिए इन्होंने पांडु बता दिया। अब काश्यप ने शोथ में, क्योंकि रक्त की जब कमी होती है तो शरीर में क्या हो जाता है, स्वेलिंग आने लगती है, शोथ उत्पन्न हो जाता है, तो इसलिए काश्यप ने इस पर्पज से नवायस लौ का शोथ में प्रयोग बता दिया। सुश्रुत ने देखिए सबसे हटके बताया, ये आपको आईएमपी लगाना है, प्रमेह पीड़िका मैं प्रमेह चिकित्सा में बताया है, प्रमेह पीड़िका का मैं प्रयोग किया है नवायस लौ का। तो यहां से देखिए तीन ऑप्शन होते हैं, तीन क्वेश्चन होते हैं, इसलिए आपको याद होना चाहिए। नवायस लौ काश्यप, तो काश्यप में सा आ रहा है बीच में तो शोथ, नवायस लौ के काश्यप में सा आ रहा है तो शोथ, याद रखिएगा।
और आगे याद रखिएगा, जबकि चरक ने पांडु में, सुश्रुत ने प्रमेय में, पीड़िका में, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है उन्नीसवां पॉइंट, आप आईएमपी लगा लीजिएगा, इसको याद रखना है। नेक्स्ट बात करें तो ज्वर एवं राजक्षमा चिकित्सा में रुद्र पूजा का विधान है, जबकि चरक ज्वर में किसका? विष्णु सहस्त्र नाम। जहां भी दो दो ऑप्शन मिलते हैं वहां पर कंफ्यूज होने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं, इसलिए अभी से कंफ्यूजन दूर करते चलिए। ज्वर एवं राजक्षमा चिकित्सा में रुद्र पूजा बताई है काश्यप ने, लेकिन विष्णु सहस्त्र नाम पूजा जो बताई है चरक ने ज्वर में बताई है। चौसठ प्रकार के सूतिका रोग, जब हम सूतिका रोग पढ़ेंगे वहां भी मैं एक बताऊंगा चौसठ प्रकार के, लेकिन यहाँ पर संख्या आपको याद रखनी है। सूतिका रोगों का वर्णन जो है चौसठ प्रकार के किसने बताया है? तो आचार्य काश्यप ने। बाल ग्रह, तो देखिएगा बाल ग्रह की संख्या दस है। अभी हम पिछले जब उसमें पढ़ के आए थे सुश्रुत में बाल ग्रह की संख्या नौ बताई थी, अष्टांग हृदय में बाल ग्रह सॉरी अष्टांग संग्रह बाल ग्रह की संख्या कितनी? बारह बताई थी। काश्यप ने बाल ग्रह की संख्या दस मानी है। रोगा अध्याय में ग्रह रोग कितने होते हैं? तो दस याद रखिएगा, ये नोट करिए। यूस के जो है कितने भेद बताए हैं? तो यूस के पच्चीस भेद कहे हैं। यूस के कितने? पच्चीस भेद कहे हैं। अब पच्चीस से आपको याद होना चाहिए, जब हमने अथर्ववेद पढ़ा था वहां पर भी पच्चीस भेद आए थे, लेकिन अथर्ववेद में जो पच्चीस भेद थे वो ज्वर के पच्चीस भेद कहे गए हैं। तो ये आपको याद होना, तुरंत याद होना चाहिए कि पच्चीस हम संख्या पहले किस में पढ़ के आए, तो ज्वर के जो हमने भेद पढ़े थे अथर्ववेद में वो आपको पता होना चाहिए। दोष भेद से पिचहत्तर, जो यूस के पच्चीस भेद कहे हैं, और दोष भेद से पिचहत्तर और आश्रय भेद से पचास, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए। सप्त यवागु दोष आपसे ही पूछा जाएगा, सप्त यवागु दोष मतलब यवागु दोष में सात यवागु दोष किस आचार्य ने माने हैं? तो काश्यप ने। काश्यप ने यवागु दोष कितने माने हैं? तो सात माने हैं। कौन कौन से होते हैं? तो गाढ़ी होनी, ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ज्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, ठंडी नहीं होनी चाहिए, चावल की कमी नहीं होनी चाहिए, पिच्छिल नहीं होनी चाहिए, विशद और अहृदय। इस तरीके से उन्होंने सप्त यवागु दोष बता दिए। तो सबसे पहले संख्या याद रखिए कि आचार्य काश्यप ने यवागु दोष कितने माने हैं, तो आचार्य काश्यप ने यवागु दोष जो है सात बताए हैं। मातंगी और रुद्र मातंगी विद्या का उल्लेख किया है, ये भी नोट करिएगा। अब यहाँ पर मातंगी एवं रुद्र मातंगी विद्या शब्द आया है, तो महामायूरी विद्या का वर्णन किसने किया है? तुरंत क्वेश्चन उठना चाहिए, तो वो है आपका अष्टांग संग्रह। चलिएगा आगे चलते हैं। नीलस्यंद एवं सूकनासा औषध का वर्णन किया है, ठीक है। स्कंद को देवताओं का राजा एवं अधिपति कहा है, इसको आईएमपी लगाइएगा। स्कंद को देवताओं का राजा एवं अधिपति कहा है। जब हम ग्रह पढ़ेंगे वहां पर बताऊंगा मैं, लेकिन यहां पर जो विशेष इंपोर्टेंट पॉइंट है वो इसलिए डाला है। स्कंद, विशाखा, नैगमेश, कुमार, ये चार भाई हैं।
बहन इसमें षष्ठी है, तो इसको अंडरलाइन कर लीजिए। चलिए अब शरीर संख्या की कुछ बात करें तो देखिए ये वहां पर ही पढ़ चुके हैं संख्या। संधियां कितनी बताई हैं तो तीन सौ इक्यासी बताई हैं। काश्यप की तीन सौ इक्यासी, तो फिर चरक की कितनी है संधियां? चरक की दो सौ है, सुश्रुत की दो सौ दस है। आगे जब मैं रचना शरीर पढ़ाऊंगा वहां पर आएंगी। पेशियां कितनी है तो पेशियां चार सौ हैं, क्योंकि इन्होंने चरक को ही फॉलो किया है, चरक ने भी चार सौ बताई है, लेकिन सुश्रुत जो है पेशियां पांच सौ मानते हैं और स्त्रियों पांच सौ बीस। तो जब हम रचना शारीर पढ़ेंगे वहां पर डिटेल बात करेंगे। यहाँ पर सिर्फ संख्या संख्या याद रखिए। कंडरा देखिए चौदह है, लेकिन सुश्रुत ने कंडरा सोलह मानी है। कूर्च, इसको आईएमपी लगाएगा। कूर्च देखिएगा बहुत ज्यादा बता दी इन्होंने बयालीस, जबकि सुश्रुत जो है छह ही कूर्च संख्या बताते हैं। और हृदय तो अभी हम पढ़ के आए थे, हृदय जो है पांच कोष्ठ युक्त बताए इन्होंने, जबकि सुश्रुत एक है ना। तो पंचकोष्ठीय हृदय जो है आपके काश्यप मानते हैं और सुश्रुत केवल एक मानते हैं। आगे बात करें काश्यप संहिता के बस्ती प्रसंग में भेल के नाम से यह मत उद्धृत है कि बालकों में छह वर्ष की आयु में बस्ती दें, तो इसको अंडरलाइन करिएगा। बालकों में कितने? छह वर्ष की, बालकों में छह वर्ष की आयु में बस्ती दें। किंतु किंतु देखिएगा आगे देखिए क्या बोला गया है कि भेल संहिता में उल्लेख नहीं मिलता है। काश्यप में मिलता है लेकिन भेल संहिता में नहीं मिलता है। और भेल संहिता केवल इतना उल्लेख मिलता है कि बालकों एवं वृद्धों में बस्ती प्रशस्त है। बस उन्होंने इतना ही बोला है कि बालकों और वृद्धों में बस्ती प्रशस्त है। तो आपको अगर पूछा जाए बालकों में छह वर्ष की आयु में बस्ती दें तो ये किसका मत है, तो काश्यप संहिता आप आंसर लगाइएगा। आगे बात करें काश्यप के अनुसार बालकों में बस्ती काल, ये आईएमपी लगा, ये पूछा गया क्वेश्चन है। काश्यप के अनुसार बालकों में क्या बस्ती काल है, तो देखिएगा बालक जब चलता फिरता हो वह अन्न खाता हो, ये जो काल बताया तब आप बस्ती दे सकते हैं। बस्ती काल मतलब बस्ती का प्रयोग कर सकते हो उस बालक में। कब? जब बालक चलता फिरता हो और अन्न खाता हो। अब काश्यप के कुछ विशेष योग हैं, जिस तरीके से हमने एकल योग पढ़े थे अष्टांग हृदय के, अष्टांग संग्रह के, यहाँ पर विशेष योग बताए गए हैं। यहाँ पर जैसे योग बनाया गया त्रैव्रत योग, तो त्रैव्रत योग का वर्णन मतलब किस रोग में प्रयोग कर सकते हैं, तो सूत का उपद्रव, मतलब रोगाधिकार क्या है त्रिव्रत योग का, तो सूत का उपद्रव। महाअभयारिष्ट आईएमपी लगाएगा, महाअभयारिष्ट श्लेष्मिक राजक्षमा, आप झट से अर्श लगा जाओ क्योंकि अभयारिष्ट का प्रयोग हम अर्श में प्रयोग करते हैं, लेकिन महाअभयारिष्ट का प्रयोग जो बताया है श्लेष्मिक राजक्षमा में। इंद्राणी घृत, इंद्राणी घृत राजक्षमा आईएमपी लगाइएगा। तो देखिए दो राजक्षमा के हैं, एक तो महाअभयारिष्ट तो वो आपका श्लेष्मिक राजक्षमा, इंद्राणी घृत जो है वो ये राजक्षमा है तो वो अभयारिष्ट है, ये घृत है, याद रखिएगा। राज तेल आईएमपी लगाइए, सभी आईएमपी पूछे गए हैं, एक ना एक बार हर एक पॉइंट पूछा गया है इसमें से। राज तेल तो पंगुत्व एवं बंधत्व में, मीन तेल, सहचर तेल, श्योनाक तेल, तो मीन सहचर श्योनाक इसी तरीके से याद रखिए, मीन सहचर श्योनाक, मीन सहचर श्योनाक बात व्याधि में प्रयोग करते हैं तीनों तेलों का। किसने बताया? काश्यप ने बताया, आपको ये पता होना चाहिए। पांच भौतिक तेल कई बार पूछा गया है। अब पांच भौतिक तेल है तो ये क्या करेगा? तो जो पांच भौतिक तेल है वो पंच जो इंद्रियां हैं उनकी शक्ति के लिए कौन सा तेल है? पांच भौतिक तेल। तो ये सिंपल है, पांच भौतिक पांच इंद्रियों के लिए है। फल तेल ये भी कई बार पूछा गया है। फल तेल तो निरूह के उपद्रव में, आईएमपी लगा लीजिएगा इसको। कोकिला गुटिका और लोहितिका गुटिका, कोकिला लोहितिका, कोकिला ला आ रहा है, ला से लोहितिका, तो दो गुटिका हो गई और दोनों ही नेत्र रोगों में है, याद रखिए, कोकिला और लोहितिका। तो वो कोकिला बहन जो वो एक नाटक देखा होगा आपने जिसमें कोकिला एक नाम रहता है, उसकी आंखें देखिए कितनी बड़ी बड़ी रहती हैं जब वो गुस्सा करती है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। तो नेत्र रोग में लोहितिका, ये भी नेत्र रोग में। अभय घृत तो ग्रह बाधा हर, अभय घृत ग्रह बाधा हर। संवर्धन घृत तो ये भी आईएमपी लगाइएगा। पंगु मूक बधिर बालकों में सदा मधु के साथ प्रयोग करना है संवर्धन घृत, क्योंकि इससे संबंधित एक अपना अभी हमने पढ़ा था ऊपर कौन सा था, रास तेल, जो पंगुत्व और बंधत्व के लिए यहाँ पर पंगु मूक बधिर बालकों में सदा प्रयोग होता। चलिए आगे बात करेंगे शैशुक घृत की। दशांग घृत, तो शैशुक दशांग याद रखना, दोनों ही वातज गुल्म में है। कटुक बिंदु अवलेह, तो ये आपका शोथनाशक है। तो आपको ये सभी पॉइंट याद होने चाहिए। यहाँ पर अपनी काश्यप संहिता के जो मेन विशेष पॉइंट थे वो आपको बता दिए गए हैं। अब इसी तरीके से भेल संहिता की बात करते हैं तो इसमें भी सामान्य परिचय है, इसका भी देखिएगा। अब भेल संहिता तो भेल आ, किसके सहपाठी थे, देखिए आपको पता है अग्निवेश के, तो उनका सेम ही है, याद रखिएगा। बस इतना याद रखिए। आद्य उपदेष्टा कौन थे? पुनर्वसु आत्रेय। तंत्रकर्ता तो स्वयं भेल हैं, याद रखिएगा। तो काल जो अग्निवेश का काल था एक हजार ईसा पूर्व, वही भेल का होगा, याद रखिए। प्रतिसंस्कार, तो प्रतिसंस्कार जो किया है वो हुआ है इसका इनका सातवीं सदी में। किसने किया है ये कोई अभी कंफर्म नहीं हो पाया। कुल स्थान व अध्याय तो वही है, आठ स्थान है, एक सौ बीस अध्याय है, लेकिन वर्तमान में कितने उपलब्ध हैं आपको ये पता होना चाहिए, तो एक सौ सात उपलब्ध। विषय विभाग तो वही चरक के अनुसार है। अब भेल संहिता का शास्त्रीय अवदान की बात करें तो मन का स्थान सिर व तालु के मध्य माना है। सबसे इस जो भेल संहिता का सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है और जो आया है अभी तक सबसे ज्यादा वो यही है कि मन का स्थान भेल के अनुसार क्या होता है। तो याद रखिएगा, मन का स्थान भेल के अनुसार सिर व तालु के मध्य, सिर तालवा मध्य है ना, तो सिर व तालु के मध्य। अब बात करेंगे आलोचक पित्त की। आलोचक पित्त की बात करेंगे तो आलोचक पित्त के भेदों का वर्णन किसने बताया है? तो भेल ने बताया है। कितने भेद बताए हैं? दो भेद बताए हैं, चचु वैशेषिक और बुद्धि वैशेषिक। तो आपसे सिंपल ही पूछ सकता है चचु वैशेषिक और बुद्धि वैशेषिक जो भेद हैं वो किसके भेद हैं? तो आलोचक पित्त के भेद हैं। किसने माने ये भेद? तो आपको पता होना चाहिए भेल ने तो ये दो भेद बताए हैं। किसने भेल, किसने बताए हैं? भेल ने। अर्श प्रकार, प्रकार, प्रकरण में तालीस पत्र वटिका, आईएमपी लगाइएगा, तालीस पत्र वटिका के नाम से इसका एक और नाम है, किस नाम से? प्राणदा गुटिका। इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट लगा लेना। अब आपके पास तीन गुटिका हो गई हैं। अभी इससे पहले हमने पढ़ी थी कौन सी गुटिका? त्रिसमा गुटिका, वो काश्यप की थी, त्रिसमा। तो त्रिसम जो थे वो काश्यप थे। शिवा गुटिका, शिवा कौन थे? तो अष्टांग संग्रह, तो शिवा गुटिका अष्टांग संग्रह। अब आ गई प्राणदा गुटिका, तो प्राण भेल संहिता, भेल ने, जबकि चरक व सुश्रुत में वर्णन नहीं है, याद रखिएगा। चरक में चिकित्सा धर्मार्थ थी, जबकि भेल ने उसको अर्थोपार्जन पर बल दिया। मतलब चरक ने तो बोल दिया कि आप चिकित्सा करिए, लेकिन धर्म के आधार पर करिए, अर्थ जो है मतलब धन जो है आप कम, थोड़ा कम लीजिए, और मतलब जो दीन दुखी है उनकी आप जो सेवा कर सकते करिए। लेकिन भेल ने बोला नहीं, आप अगर किसी को औषधि दे रहे हैं तो उसको अर्थ मतलब जो धन है आप बिल्कुल लीजिए उससे। ज्वर के साथ साथ पीड़िकाएं होने से वातालिका कहा है, नोट कर लीजिएगा। प्रमेय प्रकरण में भस्म मेह, तो भसे भस्म भसे भेल, याद रखिएगा, भस्म मेह भसे भेल और भसे भस्म, किसने वर्णन किया है भस्म मेह का है? तो भेल ने, याद रखिएगा। चिकित्सा के चतुष्पाद में चरक को उपस्थाता की जगह प्रतिस्रावी, तो हम फर्स्ट जो लेक्चर हुआ था उसमें बता चुका हूं कि चिकित्सा के चतुष्पाद में चरक के उपस्थाता की जगह मैंने क्या बोला था, उपस्थाता जो सहायक रहती है उसको प्रतिस्रावी स्रावी नाम दिया है, तो याद होना चाहिए। हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट है जी आपका जनपदोध्वंस को जनमार कहा है, जबकि सुश्रुत ने मरख, ये इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। जनपद ध्वंस के लिए जनमार, क्योंकि जन मतलब लोग, मार मतलब बहुत सारे लोग एक साथ मरते हैं, इसलिए जनमार बोल दिया गया है। सुश्रुत ने क्या बोला, नहीं मरख शब्द उपयोग का है। सात दिव्य काव्य एवं सात मानुष काय कहे हैं, तो ये कोई खास नहीं है, अभी तक नहीं आए क्वेश्चन। पित्तज कांस में कामला के लक्षण है, अंडरलाइन करिएगा, बतलाए हैं, ये आईएमपी लगाइए। तीन प्रकार के पिंडी तक, मतलब पिंडी तक किसका है, मदन फल का पर्याय है, तो मदन फल के तीन प्रकार पिंडी तक बताए हैं। और क्वाथ के चौदह प्रकार के भेद कहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। अठारह प्रकार के कुष्ठ, जिसमें से नौ साध्य नौ असाध्य बताए हैं, और भेल ने इसी तरीके से जो बताया है अठारह प्रकार के कुष्ठ जिसमें नौ साध्य नौ असाध्य, इसी तरीके से काश्यप ने भी अठारह प्रकार के तो माने हैं, अठारह प्रकार सभी ने माने हैं कुष्ठ, लेकिन नौ साध्य नौ असाध्य माने हैं भेल और काश्यप ने। ये आपको पता होना चाहिए। क्षौर कर्म ये भी इंपोर्टेंट पूछा गया है। क्षौर कर्म कब, क्योंकि हम चरक का ही पढ़ेंगे, सुश्रुत का, वाग्भट का भी। तो क्षौर कर्म, क्षौर कर्म मतलब जो बाल वगैरह कटवाते हैं, मुंह दाढ़ी वगैरह ये, तो इन्होंने बताया है कि तीन मास में तीन बार, मास में कितने, तीन बार, जबकि चरक सुश्रुत वाग्भट क्या बोलते हैं, पक्ष में तीन बार, इतना याद रखिएगा। महीने में तीन बार भेल बोलते हैं, और चरक सुश्रुत वाग्भट क्या बोलते हैं, नहीं नहीं पंद्रह दिन में कटवाइए, पक्ष में तीन बार कटवाइए। अब तंत्र चिकित्सा में किसका, सूकनाश घृत, अंडरलाइन करिएगा। जल को महारस एवं अन्न को महाऔषध कहा है। देखिएगा अभी हम काश्यप का पढ़ के आए थे, काश्यप ने आहार को महाभेषज बोला और अन्न को प्रजापति कहा। यहां पर भेल आहार ठीक है, जल के लिए उपयोग किया है महारस, जल के लिए महारस उपयोग किया है, और अन्न को महाऔषध, जबकि काश्यप ने अन्न को प्रजापति। ये बस आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, तीन प्रकार की ऐषणाएं बताई हैं, प्राण ऐषणा, धन ऐषणा और परलोकेषणा जो होती है चरक के अनुसार, तो परलोकेषणा की जगह इन्होंने धर्म ऐषणा, ये आपको सिर्फ धर्म ऐषणा को अंडरलाइन करना है कि भैया धर्म ऐषणा जो है वो भेल ने मानी है, याद रखिएगा। भेषज को चतुष्पाद के क्रम में सर्वप्रथम गिना है एवं भिषक को अंतिम स्थान। ये भी मैं जब पहला लेक्चर हुआ था उस वहां पर बता चुका हूं कि भिषक जो वैद्य है उसको आचार्य भेल ने चौथे स्थान पर रखा हुआ है। हृदय की आकृति पुंडरीक, अंडरलाइन करिएगा, पुंडरीक कमल का जो फूल रहता है नीचे की तरफ झुका हुआ, जब वो खिला नहीं रहता है तो उसकी तरह आकृति बताई है। तो यहां पर देखिए कोटेशन दी है, पुंडरीकस्य संस्थानम कुंभिकाया फलस्य च। रक्त संवहन का विशेष विवेचन किसमें मिलता है, तो आपसे पूछा जाए तो भेल संहिता में, है ना। हृदो रस निस्सरति ही तत एव च सर्वतः शिराभिर्हृदयं चेति तस्मात् हृद प्रभाशिरा। चलिए, जनपद ध्वंस के संदर्भ में ही बातालिका नामक पीड़िका जो मुख्यतः कच्छा और बंछड़ प्रदेश में होती हैं तथा साथ ही साथ होने वाले खतरनाक ज्वर का भी वर्णन किया गया है। तो इस ज्वर को संभवतः ऐसा बोला जाता है कि प्लेग से कोलेट कर सकते हैं। तो छोड़िए, यहां से कोई क्वेश्चन खास नहीं बनता है। सभी दूधों को अभिसंधि माना है।
ये वाला पॉइंट थोड़ा आईएमपी लगाइए। सभी दूधों को जो दुग्ध है अभिसंधि बताते हैं, लेकिन उसमें भी गाय का दूध देखिएगा इन्होंने विशेष अभिसंधि माना है, जबकि सभी लोग गाय का दूध अच्छा मानते हैं, लघु मानते हैं, लेकिन इन्होंने भेल ने पता नहीं क्यों गाय का दूध विशेष अभिसंधि माना है। चलिए आगे चलते हैं। शरीर को मैथुन क्रिया का मूल एवं फल माना है, तो ये कोटेशन आपको याद होनी चाहिए। रति मूलम शरीरम ही शरीरस्य रति फलम, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए, तो ये जो कोटेशन है ये आपको पता होनी चाहिए कि रति मूलम मतलब जो मैथुन क्रिया है उसी को मूल माना है शरीर का, और रति फलम है ना, मूल भी माना है फल भी माना है। तो ये कोटेशन आपसे पूछेगी रति मूलम शरीर शरीरम ही शरीरस्य रति फलम, ये किसकी कोटेशन है, तब आपको बताना पड़ेगा। इसका हिंदी भी याद रखिए तो ही आपको याद होगा। तो ये जो मानते हैं ये भेल मानते हैं, आचार्य भेल मानते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। भेल संहिता में कुछ विशिष्ट अध्यायों के नाम है, कौन कौन से अध्याय? शीति अध्याय, चतुष्पाद भिषक जीती अध्याय। देखिए चतुष्पाद भिषक जीती अध्याय है ना, जो चतुष्पाद है उनके नाम से ही एक अध्याय बता दिया गया है, जबकि और उसमें संहिता में वो एक विषय के रूप में है, अध्याय के रूप में नहीं है, है ना, टॉपिक के रूप में है, लेकिन इन्होंने चतुष्पाद भिषक जीतीयम अध्याय का टॉपिक ही बता दिया। गाढ़ पुरुषीय ऋतु विभागीय अध्याय, भोजन विविध, तो ये पढ़ लीजिएगा अध्याय के नाम थोड़े से पढ़ लीजिए, कभी कभार पूछ लेता है तो एक बार आप नजर मार लीजिएगा। आगे बात करेंगे कुछ प्रमुख योग इनके, तो देखिएगा अश्वत्थ मूलादि मोदक, अश्वत्थ मूलादि मोदक जो बताया राजक्षमा में बताया है। अभी हम राजक्षमा, अब जैसे ही राजक्षमा दिमाग में आता है तो राजक्षमा काश्यप ने जो माने हैं, जैसे श्लेष्मिक राजक्षमा किसका प्रयोग बताया है, तो वहां पर महाअभयारिष्ट जो बताई है वो श्लेष्मिक राजक्षमा रोगाधिकार बताया है। इसी तरीके से इंद्राणी घृत वो राजक्षमा बताया है, वो कौन मानते हैं, वो काश्यप मानते हैं, लेकिन जो भेल है वो अश्वत्थ मूलादि मोदक राजक्षमा याद रखिएगा। पिपली वर्धमान देखिएगा, पिपली वर्धमान ये भी राजक्षमा में, काश्यप भी राजक्षमा में, लेकिन और आ, क्या बोलते हैं अपने चरक रसायन के रूप में मानते हैं। दशांग घृत तो गुल्म है, बल्लक बल्लभ घृत हृदय रोग, आईएमपी लगाइए। शिवावर्ती, अभी देखिएगा शिवावर्ती विसूचिका में। अब आपसे पूछा जाए शिवावर्ती का वर्णन किसने किया है, तो शिवावर्ती भेल ने, लेकिन शिवा गुटिका का वर्णन किसने किया है, क्योंकि शिवा नाम से हम दो चीजें पढ़ रहे हैं और दोनों ही कंफ्यूज हो सकते हो आप, इसलिए शिवावर्ती भेल ने और शिवा गुटिका अष्टांग संग्रह के अनुसार याद रखिए। अयोरजियम, तो अयोरज सोफ में आईएमपी लगाइएगा। सतपाक मधु तेल जो है वो राजक्षमा में। प्राणदा गुटिका, ये तो इंपॉर्टेंट अभी पहले ही पढ़ चुके हैं, अर्थ में इसको तालीस वत्र पटक के नाम से भी जाना जाता है। हिंगू पंचम, तो हिंगू हृदय रोग, और सुवर्ण समक चूर्ण याद रखिएगा उदर रोग में।
भेल संहिता की पांडुलिपि को राजा राजेश्वर शर्मा द्वारा संपादित कर सीसीआरएस द्वारा प्रकाशित किया गया। तो सीसीआरएस द्वारा ये लेटेस्ट क्वेश्चन हो सकता है आपका, पूछ सकते हैं। तो किसने प्रकाशित किया पांडुलिपि को? तो राजा राजेश्वर शर्मा। कौन सी पांडुलिपि को? भेल संहिता की पांडुलिपि। अब बात करेंगे अपना जो लास्ट टॉपिक है वो है आपका हारित संहिता। तो हरित के बारे में भी देखिएगा, हारित भी जो थे इन्हीं के समकक्ष थे, जो आपके अग्निवेश हैं, भेल हैं, इन्हीं के समकक्ष थे। तो देखिए तंत्रकर्ता कौन हुए? हारित। उपदेष्टा कौन हुए? आपको पता ही है, उपदेष्टा तो वही थे पुनर्वसु आत्रेय। इनके सभी शिष्यों के आद्य उपदेष्टा कहलाएंगे पुनर्वसु आत्रेय। तंत्रकर्ता तो जो शिष्य है उसी के, उसी ने अपने तंत्र का निर्माण किया अपने नाम से, तो हरित तंत्र के नाम से। भेल है तो भेल तंत्रकर्ता भेल कहलाएंगे। अग्निवेश है तो तंत्रकर्ता अग्निवेश कहलाएंगे। कुल स्थान अध्याय यहां देखिएगा, अब यहां परिवर्तन हुआ है। भेल में सेम था चरक के अनुसार, काश्यप में सेम था, बस काश्यप में नौवा स्थान खिले स्थान मान लिया था। लेकिन यहां देखिएगा अग्निवेश का सेम था, लेकिन हरित का देखिए छह स्थान और कुल जो अध्याय है वो एक सौ तीन है। अब ये आपको दिमाग में रखना है, वो उनका तो सेम था, कॉमन था, बस आपको थोड़ा थोड़ा फिर भी पता होना चाहिए। जैसे ही आपका हरित संहिता दिमाग में आएगा छह स्थान है और एक सौ तीन अध्याय हैं, तो भेल का भी दिमाग में आना चाहिए कि कितने अध्याय कितने स्थान है। काश्यप का दिमाग में आना चाहिए कितने स्थान और कितने अध्याय हैं। सुश्रुत का दिमाग में आना चाहिए। तुरंत आपको सभी आपको कंफ्यूजन जो है दूर हो जाना चाहिए। आप जब तक कंपैरेटिव स्टडी नहीं करोगे तब तक हमेशा आप कंफ्यूज रहोगे। आपने जैसे देखा कि कुल स्थान और अध्याय के बारे में पूछा गया है तो सभी के कुल स्थान और अध्याय आपके दिमाग के सामने आके आपके आंखों के सामने आने चाहिए। चलिए आगे बात करेंगे कौन कौन से हैं। तो अन्नपान स्थान, ये हटके है, अन्नपान स्थान बता दिया। देखिए अन्नपान स्थान, अन्नपान अध्याय के नाम तो था ही था, लेकिन अन्नपान स्थान चरक में अन्नपान विधि अध्याय जो आ, कौन सा सत्ताईसवां अध्याय है, और इन्होंने हरि संहिता ने स्थान का ही नाम दे दिया उसे अन्नपान स्थान। तो आपसे पूछा है अन्नपान स्थान किस संहिता की देन है, तो हरि संहिता। अरिष्ट स्थान देखिएगा, इन्होंने इंद्रिय स्थान तो ठीक है, इन्होंने अरिष्ट स्थान अध्याय के नाम याद होने चाहिए नौ। चिकित्सा स्थान ये तो सभी में है अट्ठावन अध्याय। कल्प स्थान आईएमपी लगाइएगा छह, मात्र छह अध्याय। भैषज कल्पना का वर्णन है। सूत्र स्थान देखिएगा, सभी के सूत्र स्थान में कितने बढ़िया बढ़िया अध्याय थे, इनके में मात्र पांच हैं। और पहला जो स्थान है देखिए इन्होंने अन्नपान स्थान रखा है, और सभी का जो स्थान है वो सूत्र स्थान है, ये भी आपको थोड़ा सा याद होना चाहिए। शारीरिक स्थान मात्र एक अध्याय, मात्र एक अध्याय, तो सबसे कम शारीरिक स्थान अध्याय किसमें है, तो आप नोट कर लीजिएगा, हारित संहिता परिशिष्ट एक अलग से भी कोई आ, बताया परिशिष्ट करके, उसमें भी एक अध्याय बता दिया है, तो 103 ऐसे इस तरीके से हो जाते हैं। अब बात करेंगे हारित संहिता का शास्त्रीय अवदान, इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट है। तो ऋतु क्रम निम्नानुसार उत्तरायण तो शिशिर बसंत ग्रीष्म और दक्षिणायन वर्षा शरद हेमंत, तो ये तो सभी ने कॉमन बताया है कि उत्तरायण जो है आपका तो प्रारंभ की जो तीन ऋतु हैं शिशिर बसंत ग्रीष्म उत्तरायण में आती हैं, दक्षिणायन में वर्षा शरद हेमंत, तो ये तो चरक का भी कोई खास नहीं है इसमें। आयु विभाग, तो ये थोड़ा सा आईएमपी लगाइए आयु विभाग, क्योंकि आयु विभाग से आपसे क्वेश्चन आते हैं। तो अभी हम पढ़ रहे हैं कि हारित, हारित ने क्या आयु विभाग बताए, तो बाल्यावस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था। प्रौढ़ावस्था के उन्होंने मध्यम और वृद्धावस्था, ये चार इस तरीके से बताई हैं। बाकी हम क्या पढ़ते हैं, बाल्यावस्था, युवावस्था और वृद्धावस्था, तीन पढ़ते हैं अदर आचार्यों के अनुसार। लेकिन आचार्य हारित जो हैं इन्होंने बाल्यावस्था, युवावस्था, प्रौढ़ को बीच में डाल दिया और वृद्धावस्था, चार प्रकार के आयु विभाग किए हैं, जिसमें से सबसे उत्तम बाल्यावस्था बता दी, युवा मध्यम बता दिया, प्रौढ़ जो है अधम बता दिया और वृद्ध तो हीन होते ही है। इस तरीके से सर्वोत्तम आयु की बात करें तो पुरुषों में जो सर्वोत्तम आयु वो 25 से 50 वर्ष है, क्योंकि उन्होंने बताया कि 25 से 50 वर्ष तक ही सब कुछ रहता है, 50 वर्ष के बाद झुर्रियां, बुढ़ापा सब कुछ आने लगता है। स्त्रियों में 24 से 37 वर्ष तक। अब स्त्री वय विभाग, ये भी आईएमपी आपका जो कॉलम में दिया हुआ है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्या बताया, बाल बाला मुग्धा प्रौढ़ा प्रगल्भा। आप इधर का छोड़िए, पहले पहले एक क्रम से याद होने चाहिए आपको, तब आपको याद होंगे। क्रम से कैसे, बाल बाला मुग्धा प्रौढ़ा प्रगल्भा, ये क्रम से आपको याद हो गए तो अपने आप आपको ये याद हो जाएंगे, आप कभी नहीं भूलोगे। तो बाल की बात करते हैं तो देखिएगा, बाल की बात करें, सिर्फ बाल की 5 वर्ष की अवस्था को बाल कहा है। बाला 12 वर्ष तक, मतलब 6 वर्ष के बाद 12 वर्ष तक की अवस्था को बाला कहा है। मुग्धा अब 12 वर्ष तक तो बाला ही है, मतलब 13 वर्ष के से 19 वर्ष तक जो है मुग्धा कहलाएगा। प्रौढ़ा याद रखिएगा तो 19 का 20 आता है, 20 से 28 वर्ष तक आपकी प्रौढ़ा है। और प्रगल्भा 29 से 41 वर्ष तक आपकी प्रगल्भा है। तो आपसे अगर पूछा जाता है मुग्धा, तो मुग्धा अब क्रम आपको याद रखना है, बाल बाला मुग्धा 3 नंबर पे आ रही है। बाल था 5, बाला था 12 वर्ष तक, मुग्धा तो 13 से प्रारंभ हुआ 19 वर्ष तक, है ना। प्रौढ़ा 19 वर्ष तक तो मुग्धा मुग्धा था, तो 20 से स्टार्ट होगा प्रौढ़ा, प्रौढ़ा 20 से 28 वर्ष तक, और प्रगल्भा 28 तक तो वही था, तो 29 से 41 वर्ष तक। तो अब 2 या 3 बार आप याद रखोगे, बाल बाला मुग्धा प्रौढ़ा प्रगल्भा, बाल बाला मुग्धा प्रौढ़ा प्रगल्भा, 5 12, 13 से 19, 20 से 28 और 29 से 41 वर्ष। चलिए आगे चलते हैं, अष्टांग आयुर्वेद का क्रम। हाँ, ये अष्टांग आयुर्वेद का क्रम बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये आपको याद करना है। शल्य शालाक्य, काय, बाल, विस्तंद, भूत विद्या, रसायन, वाजीकरण। अभी ये पढ़ लीजिए, जब मैं आपको चरक के अनुसार याद करवाऊंगा, सुश्रुत के अनुसार याद करवाऊंगा, तो वहां पर इसके अनुसार भी आपको ट्रिक के आधार पर याद करवा दूंगा, क्योंकि उसको अपन एक साथ कंपैरिजन में पढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। आगे चलते हैं। कुल रसों का वर्णन जो है छह रस बताए हैं, लेकिन लवण के स्थान पर देखिएगा क्षार रस का उल्लेख किया है। नोट करिएगा, क्षार को अंडरलाइन कर लीजिए, किसके स्थान पर भी पूछ सकता है तो लवण के स्थान। कुल इक्कीस सौ नदियां हैं, उपनदियों का उल्लेख है, ठीक है, पढ़ लीजिए। चार प्रकार के जल वर्णित हैं, ये आपको पता होना चाहिए। चार प्रकार के जल, पापोदक, रोगोदक, अंशुदक और आरोग्यदायक। आपसे अगर ऑप्शन आ जाए पापोदक, रोगोदक, अंशुदक, आरोग्यदायक, जो जल के जो भेद बताए हैं, चार प्रकार के जो जल बताए हैं, वो किस संहिता में वर्णित हैं, तो वो है आपकी हारित संहिता। तांबुल वर्णन देखिएगा, तांबुल वर्णन तो तांबुल नागवल्ली के रूप में है। पलांडु को कफ शामक, जबकि अन्य ने कफ वर्धक। अब प्याज है, अब प्याज को देखिएगा तमोवर्धक, और तम जो है कफ का प्रतीक, कफ को बढ़ाएगा तब तो आलस आएगा, तम आएगा। लेकिन ये देखिएगा इन्होंने कफ शामक बोला है। अब क्यों बोला है? क्योंकि जो इस क्षेत्र में रहते होंगे वहां की जो प्याज रहती होगी उष्ण तीक्ष्ण रहती होगी, इसलिए कफ का शमन करती होगी। क्योंकि आप देखिएगा कोई कोई प्याज ऐसी होती है तीक्ष्ण रहती है, आंखों से आंसू आने लगते हैं, कोई कोई सिंपल रहती है, मीठी सी निकलती है। तो इस आधार पर हो सकता है बोला हो इन्होंने कफ शामक बोल दिया, अन्य आचार्य कफ वर्धक बोल दिया है। हरी संहिता में ज्वरों का उल्लेख किया गया है किसके आधार पर? तो वर्णानुसार। तो ये मैं फर्स्ट लेक्चर जब मैंने बताया था वहां भी बता चुका था कि हरित मतलब हरा, ज्वर तो वर्ण के आधार पर ज्वर का वर्णन किया गया है। किसके आधार पर? वर्ण के आधार पर। कौन कौन से वर्ण? तो वर्ण देखिएगा यहां पर वो नहीं है पीत कृष्ण, जो वर्ण अनुसार यहां पर वर्ण अनुसार बात होती है तो जाति के आधार पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इनको वर्ण बोला जाता था प्राचीन समय में। तो याद रखिएगा ब्राह्मण ज्वर, क्षत्रिय ज्वर, वैश्य ज्वर, शूद्र ज्वर। तो आपसे पूछा जाए हरित वर्ण अनुसार ज्वर, गौ के वर्णानुसार उसके दुग्ध के गुण कर्म का वर्णन किया है, ठीक है, पढ़ लीजिएगा। विभिन्न दिशाओं के अनुसार वायु के गुणों का वर्णन किया गया है। प्रमेय के नए प्रकार, आईएमपी लगाई इसको, तक्र प्रमेय, घृत प्रमेय, खटिका प्रमेय। तक्र, घृत प्रमेय और खटिका प्रमेय। मैं इसलिए क्योंकि अभी हम भस्म प्रमेय पढ़ के आए थे, वो किसने बताई थी? वो बताई थी भेल ने। लेकिन हारित क्या बताते हैं? हारित तीन बताते हैं, तक्र प्रमेय, घृत प्रमेय, खटिका प्रमेय। अभी और भी एक दो आचार्य हैं, इन्होंने एक दो मेरे को याद नहीं आ रहा है, कुछ प्रमेय का वर्णन किया नाम से, तो वो हम पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर सिर्फ आप इतना याद रखिए, तक्र प्रमेय, घृत प्रमेय, खटिका प्रमेय किस आचार्य ने मानी है? तो हारित ने बताई है। शाक के जो भेद बताए हैं वो कितने बताए हैं? तो चार भेद बताए शाक के, पत्र, पुष्प, फल और कंद। पढ़ लीजिए। लंघन छह प्रकार का, आईएमपी लगाइएगा, जहां भी थोड़ा डिफरेंस होता है ना आचार्यों से, मतलब वहां से क्वेश्चन बन सकता है। जबकि चरक लंघन तो अपन पढ़ते ही हैं, दस प्रकार का लंघन होता है, चतुर्थ प्रकार संशुद्धि है ना, मारुत आरुत वातप, तो इस प्रकार दस प्रकार का लंघन होता है। लेकिन चरक कितने, वो सॉरी हरित कितने, सिर्फ छह प्रकार का, और वाग्भट बारह प्रकार का लंघन बताते हैं। पांडु के भेद, तो देखिए पांडु दे, देखिए इन्होंने आठ प्रकार के, अब इंपोर्टेंट है हटके लगाइए। चरक ने पांडु कितने प्रकार के, पांच प्रकार के, है ना, <clears throat> जबकि ये कितने प्रकार के, आठ प्रकार के बताते हैं। शूल व छह, तो देखिएगा छह हम दो प्रकार का ही पढ़ते हैं सुश्रुत के अनुसार, अनुलोम प्रतिलोम छह। चरक ने अठारह प्रकार के छह का वर्णन किया, लेकिन हारित ने दस प्रकार के छह का। तो जहां ऑप्शन रहते हैं डालने के लिए क्वेश्चन वहीं से आसानी से बन जाते हैं, और हम कंफ्यूज भी रहते हैं क्योंकि छह के आचार्य चरक ने ही बताए हैं, छह का वर्णन सुश्रुत में भी किया है, तो ये आपको नोट करना है। मसूरिका, मसूरिका किसका पर्याय है, बसंत का वर्णन उपसर्ग के अंतर्गत किया है, याद रखिएगा। चिकित्सा में निम्न औषध प्रयोग है, तुलसी का प्रयोग देखिए कांस में है, आईएमपी लगाइएगा। रसेंद्र का कुष्ठ में है, ठीक है, रसेंद्र रस औषधि है और रस औषधियों का अधिकतर कुष्ठ हो गया आपका। मधुयष्ठी तो छह व त्रिदोषज कांस। स्वप्न व नक्षत्र के अनुसार रोगों की, इस पॉइंट को आईएमपी लगा लीजिए, स्वप्न एवं नक्षत्र के अनुसार रोगों की साध्य साध्यता का, है ना, इंपोर्टेंट लगाना इसको। हारी संहिता को वैद्यक सर्वस्वी कहते हैं, <clears throat> नोट करिए, हारी संहिता को कौन क्या नाम दिया गया, वैद्यक सर्वस्व। अब एक वैद्यक सर्वस्व मैंने आपको पढ़ाया था फर्स्ट पेज पे ही, फर्स्ट लेक्चर में फर्स्ट पेज पे ही, जब मैं आपको आ, उनके प्रणीत ऋषि और प्रणीत ग्रंथ के बारे में बता रहा था, तो वहां पर देखिएगा मैंने नकुल करके याद करवाया था। नकुल जो है सर्वस्व सभी जगह पाया जाए सर्वस्व, तो वहां पर नकुल वैद्यक सर्वस्व ग्रंथ लिखा था नकुल ने। तो पूछा जाए वैद्यक सर्वस्व तो हरि संहिता को भी कहते हैं, और नकुल के द्वारा एक ग्रंथ लिखा गया था उसका भी नाम क्या है, वैद्यक सर्वस्व है, आपको याद होना चाहिए। उदर रोगों में केवल याद रखिए जलोदर का पूर्ण अध्याय में वर्णन करते हुए जलोदर के संदर्भ में कहा है कि अक्रियाम ध्रुवो मृत्यु क्रियाम संशयो भवेत। ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। हारित ने हारित ने ये जो कोटेशन है अक्रियाम ध्रुवो मृत्यु क्रियाम संशयो भवेत किसके संदर्भ में कहा है, तो ये जो कहा है ये जलोदर के संदर्भ में कहा है, ठीक है। अक्रियाम ध्रुवो मृत्यु क्रियाम संशयो भवेत, कि मान लीजिए कोई असाध्य रोग है और जिसकी मृत्यु होने वाली है तो उसकी क्रिया नहीं करते हैं, तो इससे अच्छा है कि उसमें क्रिया करके देख लीजिए, हो सकता है वो पेशेंट ठीक हो जाए। तो ये जो बताया गया है, ये जो कोटेशन बताई गई है अक्रियाम ध्रुव मृत्यु क्रिया संशयो भवेत, किस के संदर्भ में कहा है, किसने, हारित ने, तब आएगा जलोदर।
मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यही जो अक्रिया ध्रुव मृत्यु क्रिया संशयो भवेत, चरक ने किसके अनुसार, काश्यप ने किसके अनुसार, सुश्रुत ने किसके संदर्भ में कहा है, ये आपको बताऊंगा आगे। अभी सिर्फ इतने याद रखिए, उदर रोगों में केवल जलोदर के लिए कोटेशन आई है हारी संहिता के अनुसार। चलिए आज के लिए इतना ही काफी है, कल नेक्स्ट क्लास अपन फिर से प्रारंभ करेंगे। चलिए ओके।